हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका द ट्रेडर्स कंपास चैनल पर। और आज है 29 अप्रैल और यहाँ पर 5 मिनट टाइम फ्रेम का bank nifty चार्ट मैंने ओपन कर रखा है। और आप लोग देख सकते हैं कि आज मार्केट पहले की तरह चल रहा है, एक ही ट्रेंड में मार्केट चल रहा है। बिल्कुल यहाँ पर बुलिश ट्रेंड मार्केट ने बना रखा है और nifty bank nifty बिल्कुल बुलिश ट्रेंड में चल रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं पिछले दो तीन दिन से मार्केट ट्रेंड में चलता हुआ हमें नज़र आ रहा है, नहीं तो 2024 में मार्केट बिल्कुल भी ट्रेंड में नहीं चल रहा था। कभी वो ऊपर जा रहा था तो फिर नीचे फॉल कर रहा था, फिर से ऊपर फिर से नीचे, तो इस तरीके से मार्केट चल रहा था। लेकिन पिछले दो तीन दिन काफ़ी अच्छे रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं पूरे ट्रेंड में मार्केट चल रहा है। और आज तो आप लोग देखिए पूरा बुलिश ट्रेंड में यहाँ पर मार्केट चल रहा है। आप लोग देखिए क्या ही ये ट्रेंड आया है, ये bank nifty का चार्ट है। और ऑप्शन प्रीमियम यहाँ पर बहुत ही बेहतर बढ़ रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो आप लोगों के दिमाग में एक चीज़ ज़रूर आ रही होगी कि काश कोई ऐसी स्ट्रैटेजी मेरे पास होती जो मैं यहाँ बॉटम पे एंट्री करता और ये पूरा ट्रेंड मैं कैप्चर कर पाता। कोई ऐसी स्ट्रैटेजी मेरे पास होती, कोई ऐसा कंफर्मेशन होता जिससे मैं इस पूरे ट्रेंड को, पूरे दिन को कैप्चर कर पाता। तो आज मैं आपको ऐसे ही स्ट्रैटेजी का देने वाला हूँ कि हाँ, इस तरीके की स्ट्रैटेजी है, मैंने इस तरीके की स्ट्रैटेजी बनाई है जिससे आप लोग बिल्कुल बॉटम पर एंट्री कर सकते थे और ये पूरा दिन, ये पूरे दिन का जो ट्रेंड है आप लोग कैप्चर कर सकते थे। लेकिन इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ आनी चाहिए, वो है ट्रेलिंग। अगर आपको ट्रेलिंग आती है तो आप लोग इस पूरे ट्रेंड को, ये जो पूरा अप ट्रेंड आपको दिख रहा है, आप लोग इस पूरे अप ट्रेंड को कैप्चर कर सकते थे। आप लोग देख सकते हैं अभी दो बजकर पचपन मिनट हो रहे हैं और अभी भी मार्केट चल रहा है। और nifty मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। देखिए nifty में भी यहाँ पर सुबह से एक अप ट्रेंड चल रहा है और आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि काश मैं यहाँ पर एंट्री बनाता और पूरा ये ट्रेंड कैप्चर करता। तो आज मैं ऐसी स्ट्रेटजी आप लोगों को देने वाला हूँ जिससे कि आप लोग बिल्कुल बॉटम में एंट्री करते और टॉप पे निकलते। तो ऐसा कंफर्मेशन, ऐसा ही स्ट्रेटजी मैं आपको बताऊँगा। तो चलिए इसके लिए हम लोग ऑप्शन चार्ट पर चलते हैं और वहाँ हम लोग देखते हैं, क्योंकि ये जो स्ट्रेटजी है ये ऑप्शन चार्ट की है। जैसे कि आप लोगों को पता ही है, जो लोग मेरी वीडियोस को डेली देखते हैं उन्हें पता है कि मैं साइकोलॉजिकल ट्रेडर हूँ और साइकोलॉजी पर काम करता हूँ। क्योंकि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि मैं फुल टाइम ट्रेडर नहीं हूँ, मैं पार्ट टाइम ट्रेडर हूँ। जब भी मेरा मन करता है तो मैं तभी ट्रेड करता हूँ, कभी मैं सुबह आता हूँ, कभी शाम को, कभी दिन में। तो मैं स्ट्रेटजीज़ पर यहाँ पर डिपेंड नहीं हो सकता हूँ, क्योंकि मेरे को ऐसा चाहिए कि मैं जब भी मार्केट में आऊँ तब भी पैसा बनाऊँ। तो पहले मैंने इस स्ट्रेटजी पर बहुत ज़्यादा वर्क किया है, बहुत ज़्यादा काम किया है और अच्छा खासा प्रॉफिटेबल इस स्ट्रेटजी ने मुझे बनाया है। काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इस स्ट्रेटजी ने दिया है। 80 टू 90% एक्यूरेसी इसकी है। देखिए ऐसा नहीं है कि कोई स्ट्रेटजी 100% वर्क करती है, लेकिन अगर आपने इस स्ट्रेटजी में मास्टरी हासिल कर ली तो आप लोग इससे अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। तो पहले मैं इस स्ट्रेटजी का बहुत ज़्यादा यूज़ करता था, लेकिन फिर मुझे ऐसा चाहिए था कि मैं जब भी मार्केट में आऊँ तभी पैसा बनाऊँ, तो इसलिए मैंने अपनी साइकोलॉजी को बिल्ड किया। और आप लोग देखिए आज मैं साइकोलॉजिकल ट्रेडर हूँ और बिल्कुल साइकोलॉजी पर वर्क करता हूँ। लेकिन आज सडनली मेरे को ध्यान आया कि हाँ, आज मैं अपनी स्ट्रेटजीज़ को देखूँ, क्योंकि आज मैं सुबह ही मार्केट में आ चुका था।
तो जैसे ही मैंने इस स्ट्रेटजी को ओपन किया तो यहाँ पर मुझे अच्छी खासी एंट्री नज़र आ रही थी और चार्ट नेचर भी मेरे फेवर में था। मेरी जो साइकोलॉजी है वो भी मुझे यही डायरेक्शन दिखा रही थी। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर सेम हो रही थी। आप लोग देखिए यहाँ पर आपको एक चैनल भी नज़र आएगा। ये nifty का चार्ट है, nifty में भी आपको एक चैनल नज़र आएगा और आप लोग देखिए इसका ब्रेकआउट आया था। रिटेस्टिंग पे आप लोग एंट्री कर सकते थे, लेकिन आपको थोड़ा डाउट होता है, आपको कंफर्मेशन की ज़रूरत होती है। ये कंफर्मेशन और ये एंट्री आपको ये स्ट्रेटजी देगी। सेम आप लोग bank nifty में भी देख सकते हैं। bank nifty में भी आपको एक चैनल दिखाई देगा और उस चैनल का ब्रेकआउट आने पर आप लोग यहाँ पर एंट्री कर सकते थे। आप लोग देखिए, तो देखिए चार्ट में आप लोगों को ये चीज़ें नज़र आ चुकी हैं। यानी कि अब आपको सिर्फ और सिर्फ एक ऐसी स्ट्रेटजी आपके पास होनी चाहिए जो आपके फेवर में हो, आपको कंफर्मेशन दे, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ाए। तो चलिए यहाँ पर हम लोग इसके लिए ऑप्शन चार्ट पर चलते हैं, क्योंकि ये स्ट्रेटजी ऑप्शन चार्ट की स्ट्रेटजी है। तो आप लोग देखिए bank nifty 48,800 का कॉल ऑप्शन मैंने ओपन कर रखा है और 5 मिनट टाइम फ्रेम यहाँ पर ही है। तो अभी आप लोग देखिए यहाँ पर यहाँ पर मैंने कुछ मूविंग एवरेजेस यहाँ पर लगा रखे हैं, आप लोग देखिए। और यहाँ पर जैसे ही ये मूविंग एवरेज एक दूसरे के क्लोज आते हैं, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे ये एक दूसरे के क्लोज आते हैं और इनका ब्रेकआउट आता है, इस कैंडल ने इनका ब्रेकआउट दिया, तो आपको वहीं पर एंट्री बनानी है। आपको कोई बड़ा स्टॉप लॉस देने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर छोटे-छोटे स्टॉप लॉस में काम हो जाता है। आपको बस 15 पॉइंट का मैक्सिमम स्टॉप लॉस प्लेस करना होता है, इससे ज़्यादा स्टॉप लॉस प्लेस करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए जैसे इस जैसे ही इन मूविंग एवरेजेस का यहाँ पर ब्रेकआउट आया, आप लोग यहाँ एंट्री बना सकते थे। देखिए, और ये जो ब्रेकआउट आया मैं आपको कैंडल भी दिखा देता हूँ। दस बजकर पाँच मिनट वाली कैंडल पर यहाँ पर ब्रेकआउट आया और यही एक रिटेस्टिंग कैंडल है, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दस बजकर पाँच मिनट वाली कैंडल मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो ये रही दस बजकर पाँच मिनट वाली कैंडल और ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ आप लोग एंट्री बना सकते थे इस कैंडल पर। दस बजकर दस मिनट या दस बजकर पाँच मिनट वाली कैंडल पर आप एंट्री बना सकते थे। तो ये रहा आपका प्रीमियम का चार्ट। और आप लोग देखिए उसके बाद आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर ट्रेलिंग आनी चाहिए। और आप लोग देखिए आप पूरे दिन का ट्रेंड कैप्चर कर सकते थे। देखिए आप लोगों की जो एंट्री है वो 126 पर होती है। आप लोग देखिए यहाँ पर जैसे ही ये मूविंग एवरेजेस एक दूसरे के क्लोज आते हैं, उसके बाद जैसे ही इनका ब्रेकआउट आता है आपको एंट्री बना देनी है। और आप लोग देखिए उसके बाद आप पूरा ट्रेंड कैप्चर कर पाएंगे। बस आप लोगों को ज़रूरत है तो सिर्फ और सिर्फ ट्रेलिंग एसएल सीखने की कि आपको ट्रेल कैसे करना है अपने स्टॉप लॉस का। और उसके बाद देखिए आपका जो 126 का प्रीमियम था वो 631 पॉइंट बढ़कर, यानी कि 126 का प्रीमियम आपका अभी 738 पर चल रहा है और 758.9 का ये हाई लगा कर आया है, यानी कि साढ़े छः सौ पॉइंट के करीब 631 पॉइंट आप कैप्चर कर सकते थे।
और आपको बिल्कुल यहाँ पर बॉटम में एंट्री मिल रही है। और उसके बाद आप लोग देखिए यहाँ पर कंप्लीट मार्केट अप ट्रेंड में रहा, कोई यहाँ पर इतना बड़ा रिवर्सल नहीं आया जो कि आपका एसएल हिट कर सके। आपका ट्रेलिंग एसएल बिल्कुल भी हिट नहीं होता। आपको जो एंट्री चाहिए थी वो इस स्ट्रेटजी ने आपको दी है। थोड़ा मैं इसमें आपको पीछे भी दिखा देता हूँ। आप लोग देखिए यहाँ पर भी इस स्ट्रेटजी ने क्या ही गजब काम किया है। आप लोग देखिए यहाँ पर इस स्ट्रेटजी ने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया और 109 के करीब अगर आप लोग यहाँ पर एंट्री करते तो क्या ये अप ट्रेंड आया है, 139 पॉइंट्स आपको ईजिली यहाँ पर मिल चुके हैं और 15 पॉइंट का, मात्र 15 पॉइंट का आपका एसएल होना चाहिए और पूरा ट्रेंड आप लोग कैप्चर कर सकते हैं। एक्सपायरी के दिन जो आप जिस डायरेक्शन का वेट आप कर रहे होते हैं कि मार्केट कौन सी डायरेक्शन में जाएगा, वो डायरेक्शन आपको ये स्ट्रेटजी दिखाएगी। एक्सपायरी के दिन के लिए ये स्ट्रेटजी बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही यूज़फुल है। एक्सपायरी के दिन जो भी बड़ा मूव आएगा ये आपको उस मूव को कैप्चर करने में पूरी हेल्प करेगा। जितने भी बड़े मूव आते हैं ये स्ट्रेटजी उनको कैप्चर कर लेती है। छोटे-छोटे मूव्स बहुत ही कम कैप्चर करती है और जितने भी बड़े मूव्स आएंगे वो सारे ये स्ट्रेटजी कैप्चर कर लेती है। तो थोड़ा हम लोग nifty में भी चलते हैं और nifty का भी देख लेते हैं। 445 यानी कि 22,250 का कॉल ऑप्शन मैंने ओपन कर रखा है और यहाँ पर देखते हैं कि क्या यहाँ पर हमारी एंट्री बनी, क्या इस स्ट्रेटजी ने वर्क किया। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर फिर से ये मूविंग एवरेजेस आप लोग देखिए यहाँ पर एक दूसरे के क्लोज आए, ब्रेकआउट आए और उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखिए ट्रेलिंग आपको आनी चाहिए, उसके बाद आपको सिर्फ और सिर्फ ट्रेल करना है। तो उसके बाद आप लोग देखिए क्या ही यहाँ पर एक एंट्री बनी है क्योंकि ब्रेकआउट आया और ब्रेकआउट कौन सी कैंडल पे आया मैं आपको दिखा देता हूँ। आप लोग देखिए यहाँ पर दस बज के पाँच मिनट वाली कैंडल पर ब्रेकआउट आया और दस बजकर दस मिनट वाले कैंडल पर आप लोग एंट्री कर सकते थे। देखिए अगर आप लोग यहाँ एंट्री करते दस बजकर दस मिनट वाली कैंडल पर यानी कि 326 पर, देखिए ये प्रीमियम बहुत बड़ा है तो थोड़ा मैं छोटा प्रीमियम ओपन कर लेता हूँ। तो अभी आप लोग देखिए जैसे कि आपने यहाँ पर 257 का प्रीमियम ओपन कर रखा है यानी कि 22,450 का, तो यहाँ पर इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये प्रीमियम थोड़ा अच्छा हमें नज़र आ रहा है, आप लोग देखिए यहाँ पर। तो इसमें भी आप लोग देखिए 10-5 की कैंडल ने ब्रेकआउट दिया और 10-10 की कैंडल पर आप लोग यहाँ पर एंट्री कर सकते थे। आप लोग देखिए यहाँ पर ये देखिए मूविंग एवरेज सारे एक दूसरे के क्लोज आ चुके हैं और ब्रेकआउट हमें मिल चुका है। तो जैसे ही ब्रेकआउट मिलता है वैसे आपको एंट्री बनानी है और आप लोग देखिए यहाँ पर मैं एंट्री कर लेता हूँ। तो आप लोग देखिए अगर आपकी एंट्री 170 के अराउंड होती, 170 पर आप लोग एंट्री करते और उसके बाद आप लोग बिल्कुल ट्रेल करते तो आप लोग देखिए आपको 100 पॉइंट ईजिली कैप्चर हो जाता। यानी कि आप लोग देखिए 170 का प्रीमियम आपका 270 के अराउंड यहाँ पर पहुँच चुका है और आप लोग 100 पॉइंट इसमें ईजिली से कैप्चर कर लेते, पूरा ट्रेंड आप लोग कैप्चर कर सकते थे। तो ये रहा इस स्ट्रेटजी का ट्रेलर। आप लोग देखिए मैं थोड़ा पीछे भी ले जा लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पर पिछले दिन भी यहाँ पर क्या ब्रेकआउट आया है इन मूविंग एवरेज का, यहाँ पर सारे एक दूसरे के क्लोज थे और ब्रेकआउट आया और उसके बाद ये रैली देखिए आप, उसके बाद ये रैली देखिए यहाँ पर आपको 100 प्लस पॉइंट यानी कि 128 पॉइंट की ये रैली देखने को मिली और आपको nifty में दस रुपये से ज़्यादा एसएल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कोई बड़ा एसएल देने की ज़रूरत नहीं है, मात्र दस रुपये आपको यहाँ पर एसएल लगाना है। दस रुपये से कम हो सकता है लेकिन दस रुपये से ज़्यादा यहाँ पर एसएल नहीं होगा। तो अगर आपको ये फुल स्ट्रेटजी चाहिए तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और अगर यहाँ पर अच्छे खासे कमेंट्स मेरे को आते हैं और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं ताकि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आए और उसके बाद मैं आपके लिए इस स्ट्रेटजी पर एक वीडियो बनाऊंगा। देखिए काफ़ी बेहतरीन स्ट्रेटजी 80 टू 90% एक्यूरेसी वाली है और पूरे अप ट्रेंड जितने भी ट्रेंड हैं, अप ट्रेंड हो डाउन ट्रेंड हो, सारे ट्रेंड ये स्ट्रेटजी आपको कैप्चर करके देखिए जितने भी बड़े मूव्स हैं कोई भी मिस नहीं होगा, सारे बड़े मूव्स आप लोग इससे कैप्चर कर सकते हैं। तो I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं दोस्तों फिर अगली वीडियो में।